Hello everyone, welcome to Mathematics Lovers Academy. तो आज के वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर सेवन एक्सरसाइज 9.2 के क्वेश्चन नंबर सेवन टू ट्वेल्व को कंप्लीट सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन से लेकर के ट्वेल्व तक जितने भी क्वेश्चन हैं ये सारे कंप्लीट सॉल्व करेंगे। और इसके पहले का अगर आप लोगों को वीडियो चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहां से देख लीजिएगा, ठीक है। और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऊपर के भी मैं सारे क्वेश्चंस कंप्लीट सॉल्व करा चुका हूँ और जो भी क्वेश्चन फर्स्ट लेक्चर इंट्रोडक्शन का हुआ था, डेफिनेशन वगैरह, वो भी देख सकते हैं, ठीक है। आज देखिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। आज के वीडियो में जितने भी हैं सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही, लॉन्ग क्वेश्चन बनने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा क्या दे रखा है। क्वेश्चन नंबर सेवन में दे रखा है x y equals to log y, ठीक है, क्या दे रखा है, लाग वाई प्लस सी, ठीक है। अब प्रूव करके हमें ये लाना है y dash equals to y square upon one minus x y where x y is not equals to one. ये चीज़ प्रूव करके लानी है। देखो इसको कैसे करते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। देखिएगा क्या दे रखा है, x y equals to d y log y plus c, ठीक है। अब इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लिया। अब इसका क्या, क्या करेंगे, हमें देखो वाई डैश चाहिए। वाई डैश का मीनिंग क्या होता है, वन टाइम डिफ्रेंशिएशन करना है, तो इसका क्या करेंगे, वन टाइम डिफ्रेंशिएशन करेंगे, तो लिखेंगे डी ओवर डी एक्स, ठीक है। और किसका करना है, एक्स वाई इक्वल्स टू, इस साइड में भी क्या करेंगे, डी ओवर डी एक्स, और किसका करेंगे, लाग वाई और प्लस सी का, ठीक है। देखिए समझते रहिएगा, यहाँ पे फर्स्ट और सेकेंड फंक्शन बन जाएगा। फर्स्ट सेकेंड फंक्शन क्या होता है डिफ्रेंशिएशन में, देखो first function as it is रखा जाता है और सेकेंड फंक्शन में वाई का किया जाएगा तो वाई डैश हो जाएगा, ठीक है, प्लस फिर वाई एज इट इज रहता है और एक्स का जब करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। और इस साइड में लाग वाई का करेंगे तो वन अपॉन वाई, ठीक है, और वाई का भी बाद में होगा, ठीक है, तो वाई का क्या हो जाएगा, वाई डैश, और कांस्टेंट टर्म क्या है, सी, और सी का क्या हो जाएगा, जीरो, क्लियर। अब देखिएगा वाई की मल्टीप्लाई इस साइड में कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, एक्स वाई और y dash, clear, x y y dash plus यहाँ से मिल जाएगा y square equals to y dash, clear. एक चीज़ देखते रहिए कि हमें क्या चाहिए, y dash equals to y square upon one minus x y चाहिए, ठीक है। अब देखिएगा वाई डैश को एक साइड में लाते हैं तो कितना हो जाएगा, x y y dash minus y dash equals to यहाँ पे हो जाएगा माइनस वाई स्क्वायर। देखो वाई डैश को इस साइड में लाए तो माइनस का हो गया और वाई स्क्वायर को इस साइड में लेके गए तो माइनस का वाई स्क्वायर। यहाँ से हमें वाई डैश कॉमन मिल रहा है, ठीक है। बचेगा कितना, बचेगा देखो वाई डैश जब कॉमन लेंगे यहाँ से बचेगा एक्स वाई, यहाँ से कितना बचेगा एक्स वाई, और यहाँ से बचेगा वन, तो x y minus one equals to minus y square, clear. यहाँ से इतना टर्म मिल जाएगा। अब देखिएगा आप क्या करेंगे, अब समझिएगा, अब यहाँ से क्या कर सकते हैं, इसको इस साइड में भेज देंगे तो y डैश इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, देखो यहाँ से हम माइनस कॉमन ले लेंगे तो कितना मिल जाएगा y square upon one minus x y. एक चीज़ समझिएगा, देखिएगा यहाँ से मैंने क्या किया, यहाँ से माइनस कॉमन ले लिया, फिर जे वाला माइनस और इस माइनस से कैंसिल हो जाएगा, वाई डैश बराबर क्या हो जाएगा y square upon one minus x y. अब एक बार देखते हैं हमें लाना क्या है, यही चीज़ लानी थी भाई और कुछ नहीं है, बस सिंपल प्रूफ हो गया, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। तो वाई डैश इक्वल्स टू आ गया y square upon one minus x y, where एक कंडीशन हो जाएगी x y is not equal to zero. ये कंडीशन क्या होगी, ये कंडीशन इसलिए होगी अगर एक्स वाई वन हो गया, ठीक है, एक्स वाई अगर यहाँ पे one minus one means zero, denominator में जीरो बन जाएगा और जीरो बन जाएगा तो फंक्शन क्या होगा, डिफाइन नहीं होगा, ठीक है। तो फंक्शन को डिफाइन करने के लिए x y non zero condition, non one condition दे रखी है, ठीक है। तो इस टाइप से काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, तो हम लोगों ने प्रूव कर लिया, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एट में क्या दे रखा है, y minus cos y equals to x, prove करके लाना है y sine y plus cos y plus x, फिर ब्रैकेट है y dash equals to y लाना है, ठीक है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर एट कैसे करते हैं। देखो भाई question number eight, y minus cos y दे रखा है, y minus cos y equals to x, clear. यहाँ पे लिखे ले रहा हूँ y minus cos y, y minus cos y equals to क्या दे रखा है, एक्स दे रखा है, क्लियर। अप्रूव करके जो चीज़ लानी है ओनली हमें देखो वाई डैश ही फाइंड करना है और इस टाइप से आना चाहिए। देखो इसे कैसे करेंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो इसे मैंने क्या किया, इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट सपोज कर लिया। अब इसका क्या करेंगे डिफ्रेंशिएशन, तो देखो डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो वाई का क्या हो गया, वाई डैश हो गया, माइनस कास वाई का माइनस साइन वाई, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा साइन वाई, ठीक है। फिर वाई का भी करेंगे तो क्या हो जाएगा वाई डैश और इधर एक्स का वन हो जाएगा, क्लियर। भाई एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं ना। अब यहाँ से हमें वाई डैश कॉमन मिल जाएगा और क्या बचेगा वन प्लस साइन वाई, क्या बचा one plus sine y equals to one, clear. अब देखिएगा हमें चाहिए क्या, यहाँ पर एक सेकेंड प्रूफ करने में देख लेते हैं हमें क्या चाहिए है। प्रूफमेंट में देखो क्या लिखा है, y sine y plus cos y plus x into y dash equals to y, ये चीज़ चाहिए। देखो इसको कैसे लाएंगे, देखो यहाँ से क्या कर सकते हैं, यहाँ से हम वाई डैश की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। वाई डैश हमें कितना मिल जाएगा, वन अपान कितना मिल जाएगा, one upon one plus sine y, clear. ये मिल जाएगा वाई डैश। इस वाई डैश की वैल्यू क्या करेंगे हम, इसके एल एच एस में पुट कर देंगे। और एल एच एस क्या दे रखा है, यहाँ पे नोट करे ले रहा हूँ, वाई साइन वाई कितना है, y sine y plus cos y, ठीक है, y sine y plus cos y plus x और इंटू कितना है वाई डैश इक्वल्स टू हमें वाई प्रूव करना है, ठीक है। यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम वाई डैश की वैल्यू पुट कर देंगे, देखो फिर हो जाएगा हमारे पास, तो मिलेगा वाई साइन वाई, ठीक है, वाई साइन वाई प्लस यहाँ पर क्या है कास वाई प्लस एक्स है, ठीक है। अब वाई डैश की वैल्यू कितनी है, वन अपान वन अपान क्या दे रखा है, वन प्लस साइन वाई, ठीक है, वन प्लस साइन वाई। यहाँ से हम लोग एल एच एस लेके चल रहे हैं, ठीक है, एल एच एस। तो देखिएगा इस चीज़ को हमने जो है वैल्यू रख दी है, ठीक है। अब देखो क्या करेंगे, यहाँ पर देखिएगा वाई साइन वाई और equation number first, equation number first का यूज करेंगे तो लिखेंगे यूजिंग, यूजिंग इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। इक्वेशन फर्स्ट का यूज कैसे करेंगे, यहाँ पर x की वैल्यू दे रखी है y माइनस कास वाई, तो x की वैल्यू वापस डाल देंगे, तो क्या लिखेंगे y साइन वाई, क्या हो जाएगा y sine y plus cos y, ठीक है। और x की वैल्यू क्या है y माइनस साइन वाई, तो हो जाएगा y माइनस का सॉरी कास वाई है, तो y माइनस कास वाई, और इस साइड में कितना चल रहा है one upon one plus sine y, ठीक है, वन प्लस साइन वाई। अब देखिएगा यहाँ से कास वाई और कास वाई कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास बचा वाई और यहाँ पे क्या बचा वाई साइन वाई, तो यहाँ से वाई कॉमन ले लेंगे तो कितना बचेगा one plus sine y, one plus sine y बच जाएगा। और इस साइड में क्या है one upon one plus sine y, clear. यहाँ से समझिएगा वन प्लस साइन वाई और one plus sine y cancel हो जाएगा, ओनली क्या बच जाएगा वाई, जो क्या है आर एच एस, ठीक है। इस टाइप से इसे प्रूव करेंगे। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, हेंस प्रूव्ड। देखो मैंने क्या किया, फर्स्ट ऑफ ऑल इस क्वेश्चन में जो इक्वेशन दे रखा था, ठीक है, जो इक्वेशन दे रखा था उसका उसका डिफ्रेंशिएशन किया, ठीक है। वहाँ से क्या किया, वाई डैश की वैल्यू फाइंड करी, ठीक है, वाई डैश की वैल्यू फाइंड करी, फिर जो प्रूफ करना था, प्रूफ करना था वहाँ पे वाई डैश की वैल्यू वापस पुट कर दी और सॉल्व कर लिया और हमारे पास आंसर आ गया, प्रूव हो गया इस टाइप से, ठीक है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 9 में क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर 9 है x plus y equals to tan inverse y, prove करना है y square y dash plus y square plus one equals to zero. यहाँ भी ओनली वन टाइम डिफ्रेंशिएशन करना है और इस टाइप से हमें प्रूव करना है। देखो कैसे करेंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। देखो यहाँ पे करे ले रहा हूँ, कितना दे रखा है एक्स प्लस वाई, क्या है x plus y equals to tan inverse y, ठीक है।
इसका इसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सपोज किया और इसका जो है वन टाइम डिफ्रेंशिएशन करना है। देखो वन एक्स का करेंगे क्या हो जाएगा वन, वाई का करेंगे तो क्या हो जाएगा y dash equals to tan inverse y का होता है one upon one plus y square. जी भाई आप लोगों को फार्मूला लर्न होना चाहिए। टेन इनवर्स वाई का जो है इंटीग्रे सॉरी डिफ्रेंशिएशन क्या होगा one upon one plus y square. अब फिर वाई का भी किया जाएगा, वाई का करेंगे तो क्या हो जाएगा वाई डैश हो जाएगा। क्लियर। अब देखिएगा इस चीज़ की मल्टीप्लाई इस साइड में कराएंगे, ठीक है, वन प्लस वाई स्क्वायर की मल्टीप्लाई एल एच एस में करा देंगे। देखो फिर क्या मिलेगा, यहाँ पे हो जाएगा वन प्लस वाई स्क्वायर, क्या हो जाएगा one plus y square, one से कराए, फिर इससे कराएंगे तो देखो वन से कराइएगा तो कितना मिलेगा वाई डैश, ठीक है, फिर वाई डैश से कराएंगे तो वाई डैश वाई स्क्वायर हो जाएगा और इक्वल्स टू क्या दे रखा है वाई डैश दे रखा है। वाई डैश जितने भी हैं उनको एक साइड में कर लीजिएगा। देखो वन प्लस वाई स्क्वायर इसे एक साइड में रखा है, ठीक है, one plus y square equals to इस साइड में क्या बचेगा वाई डैश, ठीक है, वाई डैश, और इस चीज़ को आर एच में शिफ्ट करिएगा तो माइनस वाई डैश और जे भी माइनस का हो जाएगा वाई डैश और वाई स्क्वायर, वाई डैश से वाई डैश कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इसको इस साइड में शिफ्ट करिएगा प्लस का बन जाएगा तो क्या मिलेगा y square y dash plus y square plus one equals to zero. और यही चीज़ हमें प्रूव करनी थी। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन बन गया, हेंस प्रूव्ड, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, यही आंसर हो जाएगा, प्रूव हो जाएगा। इस टाइप से क्या किया भाई, जो दे रखा था x plus y tan inverse y, इसका डिफ्रेंसिएशन किया, थोड़ा बहुत सिंप्लीफाई कर लिया, आंसर आ गया, काफ़ी सिंपल था। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर, ठीक है, टेन पे बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या दे रखा है, y equals to under root a square minus x square where x belongs minus a comma a, और प्रूव करके लाना है x plus y into d y over d x. D y over d x का मीनिंग क्या है, वाई डैश भी लिख सकते हैं या d y over d x एक ही चीज़ है, where y is not equals to zero. देखो इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, देखिएगा क्वेश्चन नंबर टेन क्या दे रखा है, y इक्वल्स टू दे रखा है अंडर रूट। अंडर रूट का मीनिंग मैंने कल भी बताया था, क्या होता है, पावर होती है हाफ, कितनी पावर होती है वन बाई टू होती है। अब इसका क्या करना है, डिफ्रेंसिएशन करना है, तो इस साइड में करेंगे वाई डैश हो जाएगा, ठीक है। डिफ्रेंसिएशन में क्या होता है, जो पावर होती है वो पहले हो जाती है, ठीक है। और a square minus x square, यहाँ पे पावर एक कम किया जाता है तो कितना one by two minus one means minus one by two, minus one by two यहाँ पे पावर बचेगा। फिर क्या करेंगे, फिर a square minus x square का भी डिफ्रेंसिएशन होगा, तो ए स्क्वायर का जीरो और माइनस एक्स स्क्वायर का करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा। क्लियर। तो इसको और सिंप्लीफाई करिएगा तो one upon two वन अपान, इसको डेनोमिनेटर में लाइएगा तो अंडर रूट में बन जाएगा, अंडर रूट में बन जाएगा ए स्क्वायर माइनस एक्स। भाई जो minus one by two power है वो, अ, डेनोमिनेटर में लाएंगे प्लस की बन जाएगी, और इंटू यहाँ पे क्या है माइनस टू एक्स है। देखो टू से टू कैंसिल आउट हो गया, यहाँ पे क्या अच्छा minus x upon under root a square minus a x square, और इस साइड में क्या चल रहा था वाई डैश चल रहा है, ठीक है। एक बार देखिएगा प्रूफ क्या करना है, एक्स प्लस वाई इंटू, अब देखिएगा वाई कितना दे रखा है, वाई दे रखा है y equals to under root a square minus x square ही तो है। क्या है a square minus x square, means इसके प्लेस पे, इतने की प्लेस पे क्या लिख, लिख सकते हैं, वाई लिख सकते हैं। अगर इसे इक्वेशन फर्स्ट सपोज करें तो क्या लिखेंगे, फ्राम इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है, फ्राम इक्वेशन फर्स्ट इसे क्या लिख सकते हैं, वाई लिख सकते हैं। तो हमें क्या मिल जाएगा, y dash equals to minus x upon y मिल जाएगा। क्लियर। अब y की मल्टीप्लाई यहाँ करा दीजिएगा तो कितना हो जाएगा, y इंटू वाई डैश बराबर माइनस एक्स, यानी कि इसे लिखा जा सकता है y y dash plus x equals to zero. अब एक बार देखते हैं प्रूफ क्या करना था भाई, देखो यही तो प्रूफ करना है। क्या प्रूफ करना है, x plus y into d y over d x means y dash, x plus y y dash बराबर जीरो। अब देखिएगा हम प्रूफ करके क्या लाए, x plus y y dash बराबर जीरो, इसको ऐसे भी लिखा गया है x plus y into y dash equals to zero, यही तो भाई प्रूफ करना था हमें। तो इस टाइप से जो है हमारा प्रूफ हो जाएगा, हैंस प्रूव्ड। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 आता है, ठीक है, 10 तो हो गया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 11, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 11 लिखा है the number of arbitrary constant in the general solution of a differential equation of fourth order. ठीक है, कोई भी एक differential equations है, क्या है एक differential equation फोर्थ, जिसका आर्डर कितना है, आर्डर 4 है, ठीक है। मैंने जिस दिन differential equation शुरू किया था उसी दिन मैंने इस चीज़ को डिस्कस किया था। किसी भी, कोई भी differential equation जितने आर्डर का है, आर्डर का मतलब क्या है, उसका कितनी टाइम डिफ्रेंशिएशन हुआ है। अब डिफ्रेंशिएशन कितनी टाइम हुआ इसका मीनिंग क्या है, उसमें कांस्टेंट कितने हैं, ठीक है। अगर सी वन एक कांस्टेंट टू, अगर दो कांस्टेंट हैं, ठीक है, इस टाइप से अगर दो कांस्टेंट हैं तो उसका 2 टाइम डिफ्रेंशिएशन होगा, 2 टाइम। अगर 3 कांस्टेंट है तो 3 टाइम होगा, मीन्स उसका आर्डर 3 होगा। यहाँ पे क्या कह रहा है, आर्डर 4 है। अगर उसका आर्डर 4 है differential equation का तो उसमें नंबर ऑफ आर्बिट्री कांस्टेंट जो होंगे वो 4 ही होंगे, मीन्स उसका 4 टाइम डिफ्रेंशिएशन तभी होगा जब उसके आर्डर 4 होंगे। तो ऑप्शन नंबर 4 क्लियर होगा। फिर क्वेश्चन नंबर 12 लिखा है the number of arbitrary constant in the particular solution of a differential equation of third order are.
देखो कह रहा है the number of arbitrary constant in the particular solution, means एक डिफरेंशियल इक्वेशन है जिसका आर्डर कितना है, 3 है। डिफरेंशियल इक्वेशन का जो आर्डर दे रखा है वो कितना है, 3 है। फिर क्या पूछ रहा है, उसके सोल्यूशन में, ठीक है, पार्टिकुलर सोल्यूशन में कितने जो है कांस्टेंट होंगे, द नंबर ऑफ आर्बिट्री। भाई अगर कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन 3 आर्डर का है, ठीक है, तो उसका जब सोल्यूशन, पार्टिकुलर सोल्यूशन फाइंड किया जाएगा, ठीक है, पार्टिकुलर सोल्यूशन जब फाइंड करेंगे तो उसमें एक भी कांस्टेंट नहीं होगा, मीन्स नो कांस्टेंट, ठीक है, उसमें कोई भी कांस्टेंट नहीं होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर डी क्लियर होगा। There is no constant of the particular solution of a differential equation of third order, ठीक है। तो जब पार्टिकुलर सोल्यूशन आगे चल के आ, आप लोगों में है नहीं, जहाँ पे पी आई निकाला जाता है, पार्टिकुलर इंटीग्रल। देखो जब डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ते हैं वहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, एक होता है सी एफ कंप्लीमेंट्री फंक्शन, एक होता है पी आई। आगे चल के ग्रेजुएशन में पढ़ोगे, जो पार्टिकुलर इंटीग्रल होता है इसी को बोलते हैं पार्टिकुलर सोल्यूशन, ठीक है। और उसमें कभी भी कोई भी कांस्टेंट नहीं यूज होता है, जितने भी कांस्टेंट होते हैं वो हमेशा कंप्लीमेंट्री फंक्शन में होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कोई कांस्टेंट नहीं होगा, means option number D clear हो जाएगा, क्लियर। तो आई थिंक सारी चीज़ें आज के वीडियो की समझ आई होंगी। अगर अब भी आप लोगों को कहीं पे कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसके बाद जो भी वीडियो बनेगा, अ, 9.3 एक्सरसाइज को लेकर के होगा, और जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल हैं उन्हें भी जो है क्लियर कराएंगे, ठीक है। तो आई होप सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा और अपने सभी फ्रेंड्स को भी शेयर करिएगा ताकि उन्हें भी अपकमिंग एग्जाम के लिए कुछ ना कुछ एडवांटेज मिले। तो ठीक है, थैंक यू एवरीवन, सपोर्ट करते रहिएगा और सीखते रहिएगा।